सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PJ LAKSHYA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों वीडियो में बात करने वाले हैं ESIC nursing officer भर्ती जो है 2024 की, उसके पेपर सॉल्यूशन पार्ट 4 के बारे में। जी हाँ, अब की बार ईएसआईसी पार ये अपना ध्येय वाक्य है, कैसा आएगा यूपीपीएससी यानी कि यूपीएससी ईएसआईसी का पेपर। और ये जो क्लास है ये ईएसआईसी के लिए विशेष रूप के, अ, से स्पेशल क्लास है, लेकिन D S S S B, S G P G I, G M C H, C H O और ऑल एग्जाम्स के लिए जो है वेरी इंपॉर्टेंट क्लास रहने वाली। इसमें अपन बात करेंगे, वैसे हमने जो है आपको एक पेपर पूरा सॉल्व, अ, जो है सॉल्व करवा दिया है, जिसका पीडीएफ भी हमने telegram channel PJ LAKSHYA CLASSES में डाल दिया। अब टेलीग्राम पर जाएँ, PJ LAKSHYA CLASSES सर्च करके ज्वाइन कर लें, या फिर टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, आप वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं। जी हाँ, अपन बात करेंगे आज ESIC nursing officer, अ, 2019 की जो भर्ती थी उसके थर्ड शिफ्ट का पेपर। जी हाँ, सेकंड शिफ्ट का पेपर अपन ने सॉल्व कर लिया था, फर्स्ट शिफ्ट का पेपर इसके बाद करेंगे, उसके बाद 2016 के सारे पेपर सॉल्व करेंगे। उसके बाद जो है विभिन्न प्रकार के यूपीएससी ईएसआईसी से रिलेटेड जितने भी एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस और टॉपिक होंगे उनको अपन कवर करेंगे। तो आप हमेशा हमारे साथ जुड़े, रोज़ शाम 4 बजे आपकी क्लास होती है। जितने भी साथी हैं नए उनको बता दीजिएगा, और जितने हमारे पुराने साथी वो तो जुड़े ही जुड़े। बहुत ही अच्छा रेस्पॉन्स है लोगों का, बहुत ही शानदार क्लासेज हो रही है। और इस बार ईएसआईसी पार का जो अपना वाक्य है, ध्येय वाक्य है, उसको इस बार अपन, अ, उस सपने को साकार करेंगे। चूँकि ये 2019 के बाद में 5 साल बाद में भर्ती आई है, बहुत लंबा इंतजार था। ईएसआईसी रिलेटेड बढ़िया भर्ती, 1930 पोस्ट है इसमें, परमानेंट नर्सिंग ऑफिसर की शानदार भर्ती है और बहुत सारे लोग ल-, लगातार इसका वेट भी कर रहे थे। अब वेट किया लेकिन तैयारी नहीं की तो भी किसी काम की नहीं है, यानी कि आप लगातार हमें 1 घंटा हमेशा दें 4 बजे, और यदि किसी कारणवश नहीं देख पाते हैं तो उसको क्लास को आप बाद में भी देख सकते हैं, लेकिन 1 घंटे का टाइम हमेशा मैक्सिमम 1 घंटे का टाइम ले रहे हैं। बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जितने भी क्वेश्चन होंगे वो हम आपको बताएंगे। आप जो है, अ, मैं जिस क्वेश्चन को 5 स्टार का हूँ उसका आप स्क्रीनशॉट ले लें, क्योंकि उसमें से ही पेपर में क्वेश्चन जो है रिपीट होंगे। ठीक है, बहुत सारे पेपर में क्वेश्चन रिपीट हो जाएंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और जितने भी नर्सिंग के क्वेश्चन है वो ही करेंगे, क्योंकि इस बार नॉन नर्सिंग का पोर्शन ऐसा सुनने में आ रहा है कि हटा दिया। ठीक है, यानी कि अपने लिए सारी चीज़ें ईजी हो गई है, बस नर्सिंग की सारे के सारे पोर्शन जो है अपन कंप्लीट कर देंगे, जिससे कि एग्जामिनर की कोई औकात नहीं है कि वो उससे बाहर क्वेश्चन पूछ सके। जी हाँ, तो जितने भी साथी हमारे साथ जुड़े हैं वीडियो को लाइक और शेयर एक बार कर दीजिएगा फटाफट से, ताकि अपन अगला पेपर जो है वो शुरू कर सकें। इसके अलावा अभी तक, अ, नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको नर्सिंग से जुड़ी हर एक अपडेट, यानी ऑल इंडिया की नर्सिंग की सभी वैकेंसीज के साथ साथ जो है, अ, विभिन्न प्रकार की एग्जाम की तैयारी भी हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको करवा रहे हैं। हमारी टीम की हौसला अफजाई के लिए आपका बस एक सब्सक्राइब बटन का दबाना जो है हमारे लिए काफ़ी मायने रखता है, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा जल्दी से। और फटाफट से मैं आपको 1 मिनट का टाइम दे रहा हूँ, अपने दोस्तों के पास फटाफट से फैला दीजिएगा इस क्लास को। जितने भी लोग जुड़े हैं उनको एक चीज़ बता दूं कि आपको जो है लगातार क्लास में एक्टिवली पार्टिसिपेट करना और क्वेश्चन के आंसर साथ ही साथ देते जाना, ताकि आपको जो है कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आपके अंदर जो है एक जोश, जुनून और पागलपन पैदा होगा, जिससे कि आपको यदि आप, अ, उस, अ, क्वेश्चन का जो है आंसर कमेंट बॉक्स में देते हैं तो हम बताएंगे, तो आपको जो है एकदम कंठस्थ हो जाएगा। उस क्वेश्चन को आपको रात को जो है नींद में भी उठाकर पूछा जाएगा तो आप सही करेंगे, ये हमारा वादा है। तो आप लगातार जुड़े रहें, वीडियो को लाइक और शेयर अभी से कर दीजिएगा। चलिए अपन शुरू करते हैं, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। चलिए ये रहा आज के दिन का पहला question, gestational diabetes increase risk for the following except. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन जो आपके सामने, गेस्टेशनल डायबिटीज यानी कि मदर को जो है प्रेगनेंसी के टाइम जो डायबिटीज होती है उसको अपन गेस्टेशनल डायबिटीज कहते हैं। उसके कारण जो है बच्चे में कौन-कौन सी समस्याएं हो सकती है, इनमें से कौन सी नहीं होगी, यानी कि तीन तो समस्याएं हो सकती है लेकिन एक नहीं होगी। तो यहाँ पर जो है आपको बता दूं मैं, आपको लगातार जो है चार क्यों, आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से आपको फटाफट से लगातार आंसर देना होगा। मैं आपको बताऊं, कंजेनाइटल एनामोलीज हो सकती है, small for date foetus, macrosomia हो सकता है बच्चा, और इसको हाइपोग्लाइसीमिया भी हो सकता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट इसको आप याद रखना, हाइपोग्लाइसीमिया यानी कि हाइपरग्लाइसीमिया वाली मदर जिसको अपन डायबिटीज़ मेलाइटस या गेस्टेशनल डायबिटीज़ कहते हैं, उस मदर के बच्चे में हाइपोग्लाइसीमिया के रिस्क बहुत ही ज़्यादा होते हैं। मोस्ट कॉमन ये जो है आपकी आ, कह सकते हैं कि साइड इफेक्ट हो सकता है, प्री मैच्योरिटी और स्टिल बर्थ हो सकता है, लेकिन स्मॉल फॉर डेट फीटस नहीं हो, होके लार्ज फॉर डेट फीटल होगा। बच्चा जो है हाथी के बच्चे की तरह जो है काफ़ी मोटा सा पैदा होगा, हेल्दी बच्चा पैदा होगा, ठीक है, हेल्दी नहीं कह सकते लेकिन मोटा, ठीक है। स्मॉल फॉर डेट वाला ये मामला गलत है, बाकी सारी चीज़ें गेस्टेशनल डायबिटीज़ की मदर में जो है बच्चे में दिक्कत कर सकती है। Next question, the nurse is assigned to a patient who has bacterial pneumonia, ठीक है, एक नर्स असाइन की जाती है एक पेशेंट की जो है केयर के लिए जो कि बैक्टीरियल न्यूमोनिया से ग्रसित है, अंदर ड्रॉपलेट प्रिकॉशन, एक ड्रॉपलेट प्रिकॉशन का आपको पालन करना है, कौन सा पीपीई पहनेंगे वो, ठीक है, जब वो मील ट्रे दे रही है, ठीक है, यानी कि डिलीवर कर रही है मील ट्रे, ठीक है, उसको भोजन देने जा रही है, तो कौन से पीपीई किट का यूज़ किया जाता है ये बताइएगा बैक्टीरियल न्यूमोनिया में। तो specific filtration mask and gloves, only mask is needed, gown, mask, gloves, shoes cover, ये तो सारे नहीं चाहिए। नो पीपी ये भी गलत है क्योंकि न्यूमोनिया जो है फैल सकता है, लेकिन इसमें जो है ये बताया गया है कि आपके बैक्टीरियल न्यूमोनिया, इसका मतलब आपको स्पेसिफिक फिल्ट्रेशन वाला मास्क और उसके साथ साथ ग्लव्स का यूज़ तो हमेशा कोई भी प्रोसेसर होता है उसमें करना ही होता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपके जाने वाला है ए, ठीक है, सही आंसर आ रहे हैं काफ़ी सारे लोगों, लगातार कमेंट कीजिएगा दोस्तों, जितने भी जुड़े हैं साथी सभी का स्वागत है। लगातार आपके हमेशा चार बजे क्लासेज होती है, नए नए जो भी साथी हैं उनको भी आप जोड़ने का प्रयास करें। इस बार ईएसआईसी पार करके मानेंगे और जो है इतने क्वेश्चन डील कर लेंगे कि ईएसआईसी में इन क्लासेस से बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, हमारा वादा है। तो लगातार जुड़े, हमेशा चार बजे आप हमें जो है हमारा हौसला अफजाई करें और वीडियो को लाइक और शेयर अभी से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लगातार एक्टिवली पार्टिसिपेट करके आप जो है आंसर देते जाइएगा इस लाइव चैट में। Next question, artificial acquired immunity is obtained by, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है।
आर्टिफिशियल एक्वायर्ड इम्यूनिटी, तो इम्यूनिटी आप सभी को पता है दो प्रकार की होती है, एक नेचुरल और एक जो है आर्टिफिशियल। वैसे पैसिव और एक्टिव भी होती है। बहुत सारी इम्यूनिटी, इम्यूनिटी को अपन एक पूरी क्लास में डिटेल से आपको पढ़ेंगे, आधे घंटे के अंदर अंदर इम्यूनिटी आपके दिमाग में बैठा देंगे। इस क्वेश्चन का आंसर आपको फटाफट से देना होगा। रिकवरिंग फ्रॉम डिजीज, ये जो है नेचुरल है ना कि आर्टिफिशियल। बीइंग ब्रेस्ट फीड, ये भी नेचुरली प्राप्त हो रही है। और इसके अलावा एक्सपोजर ऑफ डिजीज, ये भी नेचुरल है। लेकिन इम्यूनाइजेशन जो है, या इसको अपन वैक्सीनेशन कहते हैं, वैक्सीनेशन जो है एक आर्टिफिशियल एक्वायर्ड इम्यूनिटी का टाइप है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा दीजिएगा इसको 5 स्टार और लगा दीजिएगा अभी से जो है इसको स्क्रीनशॉट, ठीक है। फटाफट से शेयर करो दोस्तों। लगा एक और जो है बेहतरीन आंकड़ा स्क्रीन पर, आपका आंकड़ा ही जो है हमारे लिए एक मोटिवेशन का काम करता है। और जो उसके साथ आपके जो है इस बार ESIC में हम सिलेक्शन में आपका भागीदार बनने की कोशिश करेंगे। आप लगातार जुड़े हमेशा 4 बजे। Next, which of the following would not promote trust in the nurse patient relationship. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। इनमें से कौन सा जो है फीचर, अ, नर्स पेशेंट रिलेशनशिप में ट्रस्ट को पैदा करता है, ऐसा कौन सा नहीं है वो पैदा नहीं करता, यानी कि ट्रस्ट पैदा नहीं करता है नर्स एनपीआर यानी नर्स पेशेंट रिलेशनशिप में। Returning at the stated, stated time बिल्कुल सही है। फुलफिल प्रोमिस ये भी सही है। मेंटेन कॉन्फिडेंशियलिटी ये भी सही है। Examine a wound without providing privacy ये गलत है, ठीक है। प्राइवेसी यदि आप एक किसी भी पेशेंट के वुंड की हीलिंग, अ, वुंड की जो है आप केयर कर रहे हैं, लेकिन उसको प्राइवेसी यानी कि साइड में जो है आप पर्दा वगैरह नहीं लगा रहे हैं, इसका मतलब जो है उसके बीच में आपके जो बीच में है खटास पैदा हो सकती है और ट्रस्ट जो है वो गायब हो सकता है। प्राइवेसी को हमेशा मेंटेन करके रखना है, ये सही आंसर है इसका। बाकी सारे के सारे जो है सही, अ, इस हिसाब से जो है नर्स एनपीआर के लिए सही है, लेकिन ये गलत है। और इसमें जो इस, इस आंसर इस क्वेश्चन के हिसाब से जो है नॉट प्रमोट ट्रस्ट, प्रमोट कौन सा नहीं करता ट्रस्ट को, तो examine the without providing privacy. Next question, refrigerated breast milk should not be used if it is beyond. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इसको आप जो है 3 स्टार दे दीजिएगा, ले लीजिएगा फटाफट से, आ, इसका जो है स्क्रीनशॉट। एक रेफ्रिजरेटेड ब्रेस्ट मिल्क यानी कि जो है ब्रेस्ट मिल्क, मदर का जो ब्रेस्ट मिल्क होता है, एक्सप्रेस्ड ब्रेस्ट मिल्क कहते हैं अपने जिसको, ठीक है, एक्सप्रेस्ड ब्रेस्ट मिल्क, इसको इसकी जगह आपको जो है एक्सप्रेस्ड ब्रेस्ट मिल्क भी कहा जा सकता है, ईबीएम कहा जा सकता है। उसको जो है रेफ्रिजरेटर में कितने टाइम के लिए जो है अपन रख सकते हैं, तो मैक्सिमम 48 आवर के लिए रख सकते हैं। उसके बाद में जो है इसका यूज नहीं किया जाता है। इसका सही आंसर 48 घंटे रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये 5 स्टार क्वेश्चन है और लगा दीजिएगा, और ये जो है एग्जामिनर का चहेता क्वेश्चन है, आएगा ही आएगा। In the liver bacteria that found their way into portal circulation is destroyed by. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। लीवर में यदि बैक्टीरिया जो है वो चला जाता है किसके थ्रू, पोर्टल सर्कुलेशन के थ्रू, तो उसको डिस्ट्रॉय करने का काम कौन करता है? आप सभी को पता है लीवर के अंदर जो है एक स्पेसिफिक सेल होती है, लीवर के अंदर एक स्पेसिफिक उसकी खुद की सेल होती है, उस सेल को अपन कहते हैं कुफर सेल, ठीक है। कुफर सेल से क्वेश्चन हमेशा बनते ही बनते हैं। तो कुफर सेल जो है वो क्या है, वो एक फेगोसाइटोसिस की तरह काम करती है। फेगोसाइटोसिस का मतलब बैक्टीरिया या फिर जो है, अ, अदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनको मारने का काम करती है। तो इसका सही आंसर जो है इसमें, अ, बैक्टीरिया को मारने का काम कौन करेगी, कुफर सेल, ठीक है। तो लीवर में कुफर सेल होती है। Next question, the three feature of community, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है ये, इसको याद रखना आप। कम्युनिटी के तीन कौन कौन से फीचर है, ठीक है, तीन फीचर पूछे कम्युनिटी के, लोकेशन, पॉपुलेशन है, social system, primary, secondary, tertiary, ये तो प्रिवेंशन के मेथड है, एजेंट, होस्ट, एनवायरनमेंट, एपिडेमियोलॉजी के, फिजिकल, मेंटल, सोशल, ये हेल्थ के जो है आपके डायमेंशन है। लेकिन आपकी कम्युनिटी में जो है तीन, अ, फीचर होते हैं, वो होते हैं लोकेशन होनी चाहिए उसकी कम्युनिटी की, पॉपुलेशन उसमें होनी चाहिए, और जो है सोशल सिस्टम उस कम्युनिटी का अपना खुद का जो है स्पेसिफिक होना चाहिए, ठीक है। तो वेरी बढ़िया, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारे लोग जितने भी जुड़े एक बार वीडियो को लाइक और शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो नए हैं तो। हमेशा चार बजे जुड़ना ना भूले, लगातार आपकी क्लासेज हो रही है। आज चौथी क्लासेज, अभी तक आपने एक भी क्लासेज नहीं देखी है तो हमारे यूट्यूब चैनल पर जाएँ और एक हमारी अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है हमने E S I C nursing officer, अ, preparation 2024 के नाम से, उसमें तीनों की तीनों क्लासेस पड़ी है, वो जाकर देखें। उसमें हमने 2019 के सेकंड शिफ्ट का पेपर जो है उसका सॉल्यूशन करवाया है। अभी ये थर्ड शिफ्ट का पेपर चल रहा है, उसके बाद बहुत सारे क्वेश्चंस लाएँगे, इस बार ई एस आई सी पार करके मानेंगे। Next question, question number eight, medical asepsis differ from surgical asepsis in that is aimed at. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। मेडिकल असेप्सिस और सर्जिकल असेप्सिस एक्चुअली होता क्या, असेप्सिस का मतलब क्या होता है ये देखिए आप। असेप्सिस मतलब फ्री फ्रॉम इन्फेक्शन, यानी कि ऐसी जगह या ऐसा इंस्ट्रूमेंट या ऐसा प्रोसीजर जो, अ, आपके फ्री फ्रॉम इन्फेक्शन होता है, इन्फेक्शन से फ्री होता है, जहां पर इन्फेक्शन, इन्फेक्शियस एजेंट नहीं होते हैं, उस कंडीशन को अपन कहते हैं असेप्सिस। और मेडिकल असेप्सिस जो है वो और, अ, अ, सर्जिकल असेप्सिस में जो है अंतर क्या है ये पूछा गया है। किलिंग ऑल माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ये तो आपके जो है मेडिकल और सर्जिकल दोनों में होता है। स्टेराइलाइज, स्टेरिलाइजेशन ऑफ ऑल इक्विपमेंट, ये भी दोनों में होता है। Preventing entry of micro organism into body, ये भी दोनों में होता है। Preventing transmission of micro organism, ये बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है। यानी कि मेडिकल असेप्सिस का मुख्य जो एम होता है वो होता है ट्रांसमिशन को रोकना, बीमारी के या माइक्रो ऑर्गेनिज्म का ट्रांसमिशन एक से दूसरे में फैलने को रोकना मेडिकल असेप्सिस कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्कलेज यानी कि encircling cervix with suture. Cerclage का मतलब क्या होता है, एनसर्कलिंग करना सर्विक्स का किसके साथ, स्यूचरिंग के साथ में, यानी कि सर्विक्स होती है उसको स्यूचर से बांध देना या टांके लगा देना, आ, किसके लिए किया जाता है, कौन से पेशेंट में ये जो है, आ, इंडिकेशन है, ठीक है। Incompetence, sorry incomplete abortion, incomplete abortion उसके बाद में कंप्लीट एबॉर्शन, थ्रीटेंड एबॉर्शन या इनकॉम्पिटेंट सर्विक्स। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। इनकम्प्लीट एबॉर्शन मतलब, अ, जो भी एबॉर्शन हुआ उसका मटेरियल पूरा का पूरा बाहर नहीं आता है। इन और कंप्लीट का मतलब होता है सारा मटेरियल बाहर आ जाता है। थ्रीटेंड का मतलब होता है धमकी भरा होता है, ठीक है। वहाँ पर जो है नॉर्मली वेजाइनल ब्लीडिंग होती है, लेकिन उसमें जो है वायबिलिटी को अपन रख सकते हैं। और इनकॉम्पिटेंस सर्विक्स का क्या मतलब होता है कि सर्विक्स जो होती है वो इनकॉम्पिटेंस हो जाती है, उसका जो है, अ, नॉर्मली जो है परमानेंट डायलेशन हो जाता है, जिससे कि रिस्क ऑफ एबॉर्शन, अ, बढ़ जाता है, यानी कि उसकी सुचरिंग करके उसको वापस जो है कॉन्स्ट्रिक्ट किया जाता है। इस कंडीशन को जो है एनसर्क्लेज कहा जाता है, ठीक है। एनसर्क्लेज जो है एक प्रोसीजर होता है जो कि इनकॉम्पिटेंट सर्विक्स में काम में लिया जाता है। Question number 10, the most significant, most significant characteristic experience by a patient with depression. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, 5 स्टार लगा दो। डिप्रेशन वाले पेशेंट को जो है कौन सा मोस्ट सिग्निफिकेंट कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो एक्सपीरियंस होता है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। सारे के सारे लोग कमेंट बॉक्स में हमें बताएँ। क्लास आपको पसंद आ रही है, जो हम, अ, क्वेश्चन आपको समझा रहे हो समझ में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, वो सारी चीज़ें आप बताएँ हमें कमेंट बॉक्स में। वीडियो को लाइक अभी से करो, शेयर कर देना आप जो है एक बार वीडियो को जब आप देख लें पूरा 100% शेयर करें ईमानदारी से। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के पास जो है इस चैनल को भेजें ताकि वो भी जो है इस क्लासेस का फ़ायदा उठा सके। हमेशा 4 बजे आप जरूर जुड़े। लगातार आपकी कॉन्स्टेंसी सॉरी कंसिस्टेंसी जो है वो आपकी जो है मेहनत जो है कंसिस्टेंसी जो है आपकी सफलता का सूत्र बनेगी, तो आप लगातार जुड़े हमारे साथ। The most significant characteristic, characteristic experienced by the patient with depression, ठीक है। हाइपर विजिलेंस एंड नाइटमेयर, ये गलत है। Lack of impulse control, aggressive, abusive and violent, यानी कि अग्रेसिव नहीं होगा यदि डिप्रेशन में है तो। Depressed mood and loss of pleasure and interest, ये, अ, जो है आपके एकदम सही आंसर है। मूड उसका जो है वो डिप्रेस हो जाएगा, लॉस ऑफ प्लेजर यानी उसकी शांति भंग हो जाएगी और जो है इंटरेस्ट भी खत्म हो जाएगा। इस कंडीशन को अपन कहते हैं क्या है, डिप्रेशन, और ये मोस्ट सिग्निफिकेंट कैरेक्टरिस्टिक होता है, ठीक है। Next question, the cerebrospinal fluid is secreted by, very very important और बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है और हर एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। इसका आंसर जो है फटाफट से आप दे दो मेरे को, सारे के सारे जितने भी लोग जुड़े सभी का आंसर आना चाहिए, तभी मजा आएगा। सारे लोग एक बार जो है वीडियो को लाइक करके फटाफट से अपने आप को जो है कॉन्फिडेंट करके इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, हमें कमेंट बॉक्स में फटाफट से बताइए। सेंट्रल, अ, सल्कस, sulcus, choroid villi, choroid plexus या पॉन्स, किसके द्वारा जो है सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड जिसको हम सी एस एफ एस कहते हैं वो सीक्रेट किसके द्वारा होता है। वेरी गुड, सभी के सही आंसर आ रहे हैं, फटाफट से आंसर दो सभी लोग। जी हाँ, कोरोइड प्लेक्सस के द्वारा जो है ये सीक्रेट होता है। सी एस एफ जो है आपके कोरोइड प्लेक्सस के द्वारा सीक्रेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, द इन्फ्लेमेटरी यानी कि exudative phase of wound healing is last for. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। एक वुंड हीलिंग यानी किसी के भा-, घाव के भरने में जो है कई प्रकार की फेजेज आती है, उसमें से एक होती है इन्फ्लामेटरी जिसको अपन एक्सुडेटिव फेज कहते हैं। उसका टाइम पीरियड कितना होता है, वो कितने टाइम तक जो है चलती है, ठीक है।
एक साल के लिए, एक से चार दिन के लिए, पाँच से बीस दिन के लिए, इक्कीस दिन से लगाकर एक मंथ के लिए। ये बताइएगा आप फटाफट से, जितने भी लोग जुड़े वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अभी से कर लीजिएगा। जितने भी नए हैं हमेशा चार बजे जुड़े, ई एस आई सी इस बार पार करके ही मानेंगे, तो सारे लोग जो है आपका इंटरेस्ट जो है बना रहे हमारे साथ। जी हाँ, बिल्कुल सही आंसर है, एक से चार दिन, ठीक है। इन्फ्लामेटरी फेज जो है या एक्सुडेटिव फेज जो है आपकी चार दिन के, एक से चार दिन के बीच में चलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, principle of ethical practice include all of the following except. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। एथिकल प्रैक्टिस का मतलब क्या होता है कि सही प्रैक्टिस, ठीक है, यानी कि एथिकल प्रैक्टिस के इसमें जो है उदाहरण है, लेकिन कौन सा ऐसा है जो एक, एक इनमें से एथिकल प्रैक्टिस का जो है उदाहरण नहीं है। जस्टिस बिल्कुल न्याय होना चाहिए एथिकल में, रेस्पेक्ट फॉर ऑटोनॉमी बिल्कुल सही है, बेनिफिसेंस बिल्कुल सही है, लेकिन माल एफिशिएंसी ये जो है एक ट्रॉट, टॉर्ट होता है, ये जो है एथिकल प्रैक्टिस के अंतर्गत नहीं आता, माल एफिशिएंस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, the person who become short of breath with little exertion such as when eating a meal has what kind of respiratory condition, ठीक है। एक पेशेंट होता है जिसमें शॉर्ट ऑफ ब्रीथनेस हो जाता है, यानी कि उसको जो है सांस में दिक्कत होती है, विशेष करके जब वो भोजन खाता है, यानी कि ईटिंग ए मील, तो इस कंडीशन को अपन क्या कहते हैं, डिस्निया, हाइपरवेंटिलेशन, स्ट्राइडर या चैन स्टॉक रेस्पायरेशन। सभी सारे के सारे लोग जितने भी जुड़े हैं और कमेंट बॉक्स में फटाफट से हमें आंसर बताइएगा। वीडियो को एक बार आप सभी लोग जो है लाइक कर दीजिएगा, जितने भी जुड़े हैं अभी तक बहुत कम लाइक हुए, सारे लोग लाइक कर दो एक बार। चैनल को अभी से सब्सक्राइब वाला बटन दबा दो ताकि हम जो है आपके लिए और इंपॉर्टेंट जो है चीज़ें लाते रहेंगे। तो आप लगातार जो है हमारे साथ जुड़े, हमेशा चार बजे ई एस आई सी की क्लास ले रहे हैं, ये जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली ऑल नर्सिंग एग्जाम्स के लिए क्लासेस, ठीक है। तो सभी के सही आंसर आ रहे हैं। वैसे डिस्निया जो है इस कंडीशन को अपन डिस्निया कहते हैं, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग, ठीक है, एस ओ बी कहते हैं जिसको। Next question, behavioural clues of impending suicidal are follow except. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एक पेशेंट होता है या एक आदमी जो कि सुसाइड करने की आ, सोच रहा है, तो उसके बिहेवियरल यानी कि उसके व्यवहार से हमें कैसे पता चलेगा कि वो सुसाइड कर सकता है। Withdraw from social activity and plans, hyper vigilance and exaggerated startle response, become energetic after a period of severe depression, gives away valuable possession. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। तो इनमें से जो है तीन ऐसे चीज़ें हैं जिससे अपन पता कर सकते हैं कि ये जो है सुसाइड करने वाला, लेकिन कौन सा जो है सुसाइड क्लू नहीं है, यानी कि ये जो है बिल्कुल सही है। पहला तो आपके जो है वो सोशली एक्टिविटी और प्लान्स जो है, जो है अपने आप को विड्रॉ कर लेता है, एनर्जेटिक हो जाता है सीवियर डिप्रेशन के बाद में एकदम से वो एनर्जेटिक यानी कि खुश नजर आता है क्योंकि उसको पता है कि अब अपनी ज़िंदगी खत्म होने वाली है। गिव अवे वैल्यूएबल पोजेशन, ठीक है, बिल्कुल सही है, गिव अवे वैल्यूएबल पोजेशन ये तो देता ही है, लेकिन जो है हाइपर विजिलेंस और एग्जेक्रेटेड स्टार्टल जो रेस्पॉन्स है वो नहीं होता, ठीक है। तो इसको आप जो है एकदम से अपने दिमाग में बिठा लीजिए, एकदम सही आंसर ये रहने वाला है, ठीक है, बी।
क्वेश्चन नंबर 16, इसका आंसर जल्दी से फटाफट से कमेंट बॉक्स बताइए। Vital statistics include following except, यानी कि इनमें से चार में से कौन सा जो है वाइटल स्टैटिस्टिक्स नहीं है। Birth rate, education rate, mortality and morbidity rate और जो है लाइफ एक्सपेक्टेंसी। फटाफट से बताइएगा। बर्थ रेट तो होती है, आपको सभी को पता है, I M R, sorry जिसको अपन कहते हैं, अ, आपकी चाइल्ड बर्थ रेट कह दो या फिर जो है अलग-अलग जितने भी बर्थ रेट है। इसके अलावा, अ, मॉर्बिडिटी मॉर्टेलिटी तो होती ही होती है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी होती है, लेकिन एजुकेशन रेट को जो अपन, अ, वाइटल स्टैटिस्टिक्स के अंदर नहीं गिनते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया, सभी के सही आंसर। जितने भी लोग जुड़े एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Next question, which of the following is the most abundant type of blood cell. ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको 5 स्टार क्वेश्चन लगा दीजिएगा। और एक जो है आपका ऐसा क्वेश्चन है जो आपको कंफ्यूज करेगा। जी हाँ, लिम्फोसाइट, मोनोसाइट, थ्रोम्बोसाइट, एरिथ्रोसाइट, कौन सी जो है ब्लड के अंदर सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है? लिम्फोसाइट पाई जाती है, मोनोसाइट पाई जाती है, थ्रोम्बोसाइट पाई जाती है, या फिर एरिथ्रोसाइट जिसको अपन कहते हैं, अ, आरबीसी। फटाफट से बताइएगा। वेरी गुड, बहुत सारे लोगों के सही आंसर आ रहे हैं। जितने भी लोग हैं सभी कमेंट करो, आपका कॉन्फिडेंस इससे बढ़ेगा, जिससे कि आपका जो है सिलेक्शन श्योर हो। इस बार ईएसआईसी पार 2024 की 1930 पदों की एक जबरदस्त भर्ती जो है ईएसआईसी का आ चुकी है। फॉर्म अभी भी भरे जा रहे हैं, आप लोग जल्दी से अपना फॉर्म जो है भरकर अपनी सीट सिक्योर करें। बहुत ही बढ़िया। चलिए एकदम सही आंसर जो है एरिथ्रोसाइट, यानी कि आरबीसी की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है जो कि मिलियंस में होती है, ठीक है। डब्ल्यूबीसी आपके 7 से 11,000 और 1.5 लाख से 4.5 लाख के बीच में आपके होती है प्लेटलेट्स, ठीक है। Next question, the traditional source oriented narrative type of, uh, charting is characterised by all of the following forms except. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। इसमें से कौन सा जो है traditional source oriented narrative type charting है, एक को छोड़ के, ठीक है, एक को छोड़ के सारे के सारे traditional source oriented narrative, uh, type of charting है, ठीक है। Doctor progress sheet, history of physical examination form, lab sheet या फिर जो है डाटाबेस फॉर्म। फटाफट से बताइएगा। वेरी गुड, सभी लोगों का आंसर आएंगे तभी। एक बार जो है गलत भी कमेंट होता कोई दिक्कत नहीं, आप जो है सुधार लेंगे, हम आपको बता रहे हैं ना सही आंसर कौन सा है, ठीक है। तो फटाफट से बताइएगा एकदम जल्दी से फटाफट। Very good, doctor progress sheet तो होती है, हिस्ट्री और फिजिकल एग्जामिनेशन भी होता है, और इसके अलावा डाटा बेस फॉर्म भी होता है, लेकिन ये जो है लैब सीट होती है, लेबोरेटरी सीट होती है, ये जो है आपकी traditional source oriented narrative type में नहीं आती, ठीक है। Next question, question number 90, the main cause of genital wart. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इसका जो है एग्जामिनर के साथ गहरा नाता है और 5 स्टार लगा दीजिएगा। ये भी क्वेश्चन छपने वाला है यूपीएससी ESIC nursing officer भर्ती 2024 में, ठीक है। तो मेन सोर्स कौन सा है जेनिटल वार्ट का, ठीक है। जेनिटल वार्ट जो होते हैं उसका मेन कॉज क्या है, ठीक है, सोर्स नहीं सॉरी, तो एचपीवी यानी human papilloma virus, pelvic inflammatory PID जिसको कहते हैं अपन पीआईडी, या निजेरिया गोनोरी या हर्पिस सिम्प्लेक्स वायरस। तो बिल्कुल सही आंसर आ रहे हैं सभी के, बहुत बढ़िया, सभी लोग आंसर करो, वेरी गुड, ये सही आंसर है, ठीक है। तो एचपीवी इसका सही आंसर है, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस जो है वो इसका सही आंसर है। जी हाँ, एक बार फिर से देख लीजिएगा आप, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस, ठीक है, ये सही आंसर है जेनिटल वार्ट का। The normal level of sodium plasma, बहुत बढ़िया इजी क्वेश्चन है, जल्दी से सारे लोग इस बार, अ, कमेंट करो इस क्वेश्चन का। नॉर्मल सोडियम लेवल क्या होता है, सीरम सोडियम लेवल यहाँ पर पूछा गया है।
बहुत बढ़िया, ये मैं आपको बता दूं ये क्लोरीन का होता है, ठीक है। सोडियम बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, 135 से 145 के बीच में होता है, 135 से 145 के बीच में होता है। इसमें ऑप्शन जो है ए एकदम करेक्ट आंसर है, 135 से 143 लिखा है, ये एकदम सही आंसर है, ठीक है। Next question, role of community nurse in school health programme except. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और फ्रिक्वेंटली पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। 5 स्टार लगा दीजिएगा इसको आप, बिल्कुल 5 स्टार लगा दीजिएगा। क्वेश्चन 100% छपेगा ESIC nursing officer भर्ती में। आप यदि, अ, सेलेक्ट होना चाहते हैं तो हमारे साथ लगातार 4 बजे हमेशा जुड़े। ESIC nursing officer भर्ती की हम तैयारी आपको करवा रहे हैं। अभी जो है old paper अपन देख लें, प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर है 2019 में लास्ट भर्ती हुई थी, उसके बाद कोई भर्ती आई नहीं है, तो उसका जो है सेकंड शिफ्ट का पेपर अपन ने पूरा देख लिया, जिसकी पीडीएफ आपको telegram channel PJ LAKSHYA CLASSES में हमने दे दी है, आप जाकर देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल को आप लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा है, उस पर क्लिक करके ज्वाइन करें, या फिर टेलीग्राम पर जाएँ, PJ LAKSHYA CLASSES सर्च करके ज्वाइन करें। और, अ, जो है उस पर तीनों के क्लासें, अभी तक आपने तीनों क्लासेज नहीं देखे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं, तीनों के तीनों क्लासेज हमने डाल रखी है, वो भी आप देखें, आपको बहुत इंपॉर्टेंट वो पेपर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है role of community nurse in the health programme except, ठीक है, स्कूल हेल्थ प्रोग्राम में to provide immunization to the children, assist, uh, in screening physical, mental and other special examination of children, बिल्कुल सही है, ये तो करता ही है। Assist in communicable disease control, बिल्कुल सही है, करती है। Assist in school medical examination and follow, बहुत बढ़िया ये क्वेश्चन। तो चलिए इसमें जो है आपके मोस्ट ऑफ देखा जाए तो कम, जो आपके नर्स होती है कम्युनिटी नर्स, वो इम्यूनाइजेशन का काम जो है स्कूल में बिल्कुल भी नहीं करती है, एकदम सही आंसर है, ठीक है। फोटोथेरेपी जो है वो किसका इंडिकेटर है, यानी बच्चों में फोटोथेरेपी कब की जाती है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ईजी क्वेश्चन भी है, ठीक है। सी एच ओ लेवल का क्वेश्चन है, फटाफट से बता दीजिएगा। फोटोथेरेपी हाइपोग्लाइसीमिया, इसका मतलब होता है ग्लूकोज लेवल का कम होना, ठीक है, ग्लूकोज का कम होना। नेक्रोटाइजिंग एंड, uh, एंटेरोकोलाइटिस, हेमोलाइटिक डिजीज या हाइपरबिलिरुबिनेमिया, इसका मतलब होता है जॉन्डिस। और आप सभी को पता है कि फोटोथेरेपी जो है वो जॉन्डिस में काम में ली जाती है। जॉन्डिस जो है उसमें बिलिरुबिन का मात्रा बढ़ जाती है, इसका मतलब जो है फोटोथेरेपी के थ्रू उसको कंट्रोल करने का प्रयास किया जाता है, इस कंडीशन को जो है फोटोथेरेपी कहते हैं। और ये जो है हाइपर बिलिरुबिनेमिया में काम में ली जाती है, जिसकी जगह जॉन्डिस आता तो भी सही आंसर था। Next question, para is defined as, यानी मेडिकल फील्ड में पैरा का क्या मतलब होता है। पैरा है, इसके अलावा जो है ग्रेविडा है। मैं आपको ग्रेविडा का बता देता हूँ कि कोई भी वीमेन जो है वो प्रेग्नेंट कितने टाइम, इन कितनी बार हुई है, ठीक है, एक बार, दो बार, primi para, multi, sorry primary gravida है या मल्टी ग्रेविडा है, इस हिसाब से फर्स्ट बार होती है तो प्राइमरी ग्रेविडा कहते हैं। और उसी प्रकार जब कोई विमेंस, अ, प्रेग्नेंट भी होती है और फीटस जो उसका वा-, वायबिलिटी के आगे भी निकल जाता है, वायबिलिटी पीरियड होता है उससे आगे निकल जाता है, उसको अपन पैरा में गिनते हैं। उससे पहले एबॉर्शन हो जाता है उसको पैरा में नहीं गिना जाता, लेकिन वायबिलिटी क्रॉस, क्रॉस कर ली जैसे ही उसके बाद वो जो है पैरा के अंदर आ जाती है, ठीक है। तो इसका सही आंसर आप सभी ने सही लिखा है, number of past pregnancy gone beyond the period of viability, ठीक है, वायबिलिटी को पार करने वाली जितने भी प्रेगनेंसी जो है उसको अपन पैरा गिनते हैं, ठीक है। Next question, question number 24, in rheumatoid arthritis during the acute phase the value which are significantly, uh, यानी कि कौन सी वैल्यू जो है वो देखने को मिलती है कब, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, और इसको सेवन स्टार लगा दीजिएगा, ठीक है। और इसका आप जो है आंसर हमें बताओगे, फटाफट से बता दीजिएगा, वेरी इजी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा, ठीक है, लिख लीजिएगा हंड्रेड परसेंट और स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा चाहे, ठीक है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस में आपके एल एफ टी एलिवेशन होता है क्या, liver function test, E S I and C C P C R P यानी सी रिएक्टिव प्रोटीन क्या एलिवेशन होती है, सी बी सी एलिवेशन होता है या आर एफ टी एलिवेशन होता है, फटाफट से बताइएगा। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, सभी का आंसर आने चाहिए। ई एस आर यानी एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट और सी रिएक्टिव प्रोटीन जो है वो बढ़ी हुई नजर आती है, ठीक है, बढ़ी हुई नजर आती है, इसका मतलब जो है आपके ये बिल्कुल सही आंसर रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर चौबीस का जो है आपके बी आंसर एकदम करेक्ट है, इसको छाप लीजिएगा, ई एस आर और सी आर पी बढ़ जाती है। और आज के दिन का ये लास्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। नेक्स्ट क्लास कल चार बजे होगी, आप लगातार हमारे साथ जुड़े। इसमें Homan sign is use to assess, यानी होमान साइन जो है वो किस बीमारी में हो जाए, wound sepsis, deep vein thrombosis, hypotension या हेमेटोमा। बहुत ही बढ़िया और इजी क्वेश्चन है, सभी लोग इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। कल हम जो है जो भी आंसर देगा उनका नाम भी लेंगे और एक बढ़िया सा कमेंट जो है हमारी इस क्लास के लिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में छोड़ के जाइए, ताकि हम जो है उसको पिन करेंगे और आपका नाम जो है हमारे यूट्यूब चैनल पर सबसे आगे सबसे ऊपर दिखेगा। तो आप अपनी तरफ से बढ़िया सा कमेंट हमें जरूर बताएं। इसके अलावा वीडियो को लाइक, और अभी जो है अब क्लास पूरी होने वाली है तो आप अपने दोस्तों के पास जितना हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को आप सब्सक्राइब करें, नए हैं तो जितने भी नए लोग जुड़ रहे हैं उनका सभी का वेलकम। आप सब्सक्राइब कर लो एक बार। हमेशा चार बजे आपकी ई एस आई सी और विभिन्न प्रकार की सेंट्रल गवर्नमेंट की जिस भी भर्ती की आप तैयारी कर रहे हैं उनसे रिलेटेड क्लासेज हम लेंगे। अभी पुराने पेपर चल रहे हैं, उसके बाद most important UPSC ESIC oriented class भी लेंगे। तो आप लगातार हमारे साथ जुड़े, ऐसे ही चार बजे हमेशा मिलेंगे। कल मिलते हैं चार बजे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you so much.